बच्चो आएए आज हम कछातीन का हिंदी में पार्ट दो का प्रस्मुक्तर करते हैं देखिए बच्चो ये पार्ट दो है पार्ट दो है चीलो दाजा आएए मैं इसका आपको प्रस्मुक्तर बताती हूँ आप लिए अपने कॉपी में करें पहला प्रस्म है लड़के ने आसमान में क्या देखा उत्तर होगा लड़के ने आसमान में उड़ती हुई एक चील खो देखा जो एक सांप को अपने पंजे में गबायत हुए थी दूसरा प्रस्ण है लड़के ने सांप पर तीर क्यों चलाया? उत्तर है लड़के ने सांप पर तीर इसलिए चलाया क्योंकि सांप चील के बच्चे को निगलने वाला था दूसरा प्रस्ण है चील ने बच्चे के बदले क्या करने का बच्चन दिया? उत्तर होगा, चील ने बच्चे के बदले उस लड़के को अपनी इस द्रिष्टी और सक्ति साली पंखो से हमेशा उसकी मदद करने का बचन धिया चोथा प्रस्ण है, बाद में लड़के को सिकार की तलास में क्यों नहीं भटकना पड़ता था उत्तर है, बाद में लड़के को सिकार की तलास में इसलिए नहीं भटकना पड़ता था क्योंकि चील आकास में उड़कर अपनी तेज रिष्टी से सिकार की तलाश करती और लड़के को बता देती थी फ़ाश्वा प्रस्मे लड़का राजा कैसे बना लड़का चील की मदद से नामी शिकारी और योधा बना इसकी बहादुरी से प्रभावित होकर लोगों ने इसे राजा मान लिया आज के लिए इतना है धान्डवाद